ओम शान्ती आज 26 नुवंबर की अवेक्त मुर्ली है रिवाईज मुर्ली है 31 दिसंबर 1996 तो आज की मुर्ली का सार है नए वर्ष में अनुभवी मुरत बन सबको अनुभवी बनाओ नए वर्ष में अनुभवी मुरत बन सबको अनुभवी बनाओ तो ये मुर्ली चली है शान्ती वन में जब डाइमंड जुबली हॉल का उद्खाटन हुआ है तो आज की मुर्ली में से हम दस मुखे बाते सुनेंगे तो सबसे पहली बात बाबा ने कहा कि हर एक बच्चे के मस्तक में दिल में सनेहे का सबूत दिखाई दे रहा है बाबा करते आप चाहे किसी भी कोने में बैठे हो डाइमंड हॉल के किसी भी कोने में बैठे हो लेकिन बाब के सामने हो आप तो सोचेंगे कि हम पीछे वाले तो दिखाई नहीं देते ऐसे बच्चों के संकल्ब हैं लेकिन बाब दादा के नैनों में ऐसी ये नोख्य टीवी है, जिससे दूर की चीज भी सामने दिखाई दे रही है, इसलिए बाबा करते हैं, आप सभी बच्चे मेरे सामने हो, फिर बाबा ने का आप सभी बहुत अराम से बैठे हुए हो ना, क्योंकि बाब दादा जानते हैं कि हर एक बच्चे ने चारों और के, चाहे देश के, चाहे विदेश के, सभी ने, चाहे धन से, चाहे मन से, चाहे तन से, इस डायमंड हॉल को बनाने में सहयोग दिया है, तो बाबा करते हैं, आप सभी अराम से बैठकर देख भी रहे हैं और सुन भी रहे हैं तो बाबा कहते आपकी खुशी की मन की तालियां बाब दादा के पास पहुंच रहे हैं और दूसरा पॉइंट है बाबा ने कहा कि शांती वन जो सभी ने बहुत मंग उत्साह से बनाया है तो उसका बाब दादा के साथ-साथ आज आप बच्चे भी दुखाटन कर रहे हो और साथ में नया वर्ष भी शुरू होने वाला है तो बाबा ने क्या किया सभी बच्चों को अपनी दोनों बाहों में समाते हुए दोनों बातों की मबारक दी शांती बन की भी और नए साल की भी और साथ में बाबा ने कहा, जैसे अबी इस समय, साकार रूप में, बाब के साथ उमंगुच सहा और खुशी में जूम रही होना तो ऐसे ही बाबा कहते, नए वर्ष में भी क्या करना, सदा अव्यक्त रूप में, बाबा को अपना साथ ही समझना, अनभव करना क्योंकि ये साथ का अनभव बहुत प्यारा है और बाबा कहते मुझे भी बच्चों के बिना अच्छा नहीं लगता है तो मुझे चलाते चलाते उस समय माई का बंद हो गया तो बाबा ने कहा ये पहला-पहला अनुभव है न? इसलिए ये भी ड्रामा में खेल समझना, कोई भी बात नीचे उपर नहीं समझना, अच्छा है और अच्छा ही रहेगा, बहुत अच्छा, बहुत अच्छा करते आप भी अच्छे बन जाएंगे, और ड्रामा की हर सीन भी अच्छी बन जाएगी, क्योंकि बाबा कहते आपकी अच्छे बनने की वाइब्रेशन, कैसी भी अकर कोई सीन हो, नेगटिव को पॉजिटिव में बदल देगी, इतनी शक्ती बाबा कहते आप बच्छों में हैं, सिर्फ इसको समय पर यूज करो, तो बहुत अच्छे अच्छे अनभव होंगे, और तीसरा पॉइंट है, बाबा ने का इस नए वर्ष में आप अच्छे क्या नवीनता करेंगे, तो बाबा ने नवीनता के बारे में बताया, इस वर्ष अनभवी मूरत बन, औरों को भी अनभव कराओ, बाबा करते खुद भी अनभव करना है, और औरों को भी अनभव कराना है, वाणी द्वारा तो वर्णन करते ही हो, लेकिन हर बच्चे को क्या करना है, हर शक्ति का, हर गुण का अन्भव अपने में करना है तो इसलिए अन्भवी मूरत बनना है तो बाबा ने पूच्छा अन्भवी मूरत हो या सिर्फ वानी मूरत हो तो बाबा कहते इस वर्ष में कोई भी बच्चा ऐसे न कहे कि मुझे इन बातों का तो अनभव है लेकिन इस बात का अनभव नहीं है तो ऐसा कोई बच्चा ना रहे तो बाबा ने समझाया कि ज्ञान कर्थ क्या है सिर्फ समझना नहीं है लेकिन अनभव करना है और जब तक अपने में अनभव नहीं किया है तब तक औरों को भी अनभवी नहीं बना सकते क्योंकि अगर सिर्फ वाणी तक अनभव है और स्वैम में अनभव नहीं है तो जिन आत्माओं की सेवा के निमित बनते हो तो वे भी वानी द्वारा बहुत अच्छा बहुत अच्छा कमाल है सिर्फ यहीं तक आते हैं अनुभवी हो जाएं वे बाबागते कोटों में कोई, कोई में भी कोई हैं तो इसलिए परतक्षता का अधार है अनुभव तो जितना स्वयम में हर गुण हर शक्ति का अनुभव करेंगे उतना ही औरों को भी अनुभवी बना सकते हैं और चोथा पाइंट है बाबा ने अनुभवी आत्माओं की निशानी सुनाई तो बाबा कहते जो अनुभव वाली आत्माओं होती हैं वे कभी भी वायू मंडल वा संग के रंग में नहीं आ सकती हैं वाने के परभाव वाले तो बाबा कहते कभी नाचेंगे और कभी सोच में पड़ जाएंगे लेकिन जिनको अनभव है तो अनभव अर्थात पक्का फाउंडेशन और अगर आधा अनभव है और आधा फाउंडेशन पक्का है तो इसकी निशानी है वो छोटी बड़ी बातों में हिलेगा अचल नहीं होगा क्योंकि आने वाली बातें वा समस्याएं प्रबल हो जाती हैं इसलिए अधूरे फाउंडेशन वाले लड़ खड़ाते रहते हैं गिरते नहीं हैं लेकिन लड़ खड़ाते हैं तो इसलिए बाबा केते अपने अनुभवी मूरत के फाउंडेशन को पक्का करो क्योंकि कई बच्चे तो बाबा केते आज बहुत फास्ट चलते हैं और कल थोड़ा सा चेहरा बदली हुआ होता है तो इसका कारण बाबा ने बताया कि अनुभव का फाउंडेशन पक्का नहीं है और जो अनुभव वाली आत्मे होती हैं उनके लिए कितने भी बड़ी समस्या हो तो बाबा कहते वो ऐसे हल करेंगी जैसे कुछ हुआ ही नहीं है समस्या आई और अपना पार्ट बजाया साक्षी होकर न्यारे और प्यारे होकर खेल समान देखेंगे माना किसी भी समस्या को साक्षी होकर न्यारे और प्यारे होकर बाबा कहते खेल समान देखेंगे बात नहीं उनको वो बात नहीं लगेगी माना परिसिती फील नहीं होगी क्या फील होगा खेल, मनुरंजन तो बाबा केते मनुरंजन तो सबको अच्छा लगता है न तो अनुभवली आत्में हर समस्या को खेल या मनुरंजन के रूप में लेंगी तो बावा केते कोई भी बात हो आपके लिए बात बड़ी तब लगती है जब foundation जरा भी कच्चा होता है क्योंकि foundation बावा केते अगर थोड़ा भी कच्चा है तो हिलने का चांस संभव है तो इसलिए बाब तादा को बच्छों के मेनत अर्थाद युध करना अच्छा नहीं लगता तो बाबा कते मेनत क्यों करते हो, क्यों युध करते हो, क्या योगी के बजाए योधे बनने वाले हो, कि या सिर्फ योगी आत्माई हो तो बाबा ने कहा अगर युद करने वाले संसकार होंगे फिर चंदरवंश में ले जाएंगे और योगी तो आत्मा वाले संसकार होंगे तो सूरेवंश में ले जाएंगे इसलिए हमें डिसाइड करना है बाबा गते कि सूरेवंशी बनना है या चंदरवंशी तो अगर सूर्य वन्शी बनना है तो बाबा कहते युद्ध खतम करो तो आज की मुली से पांचमा पॉइंट है तो बाबा ने कहा जब आप थोड़ा सभी हिलते हो तो बाबा को वतन में भी अन्भव होता है कि कोई हिल रहा है तो इसलिए बाबा कहते जैसे आज शान्तिवन की खुशी है हौल की खुशी है तो ऐसे ही बाप दादा और इतने बड़े संगठन के बीच आज ये वाइदा करो कि इस वर्ष हलचल से परे हो अचर अडोल बनना ही है बनेंगे नहीं बनना ही है तो बाबा कहते ऐसे जो समझते हैं कि हमें बनना ही है वे हाथ उठाओ तो कई बच्चों ने हाथ नहीं उठाया तो बाबा ने बड़े प्यार से पूछा कि शरम आता है उठाने में तो बाबा ने समझाया कि सोचो अगर हाथ उठाने में शरम आता है तो करने के टाइम भी शरम करना और थाथ जब किसी भी बात की हलचल में आएंगे तो इसमें बाबा गते अपने आप पर थोड़ी लज्जा आने चाहिए तो सोचो कि ये शरम की बात है तो बाबा करते फिर वो गलती नहीं होगी तो पक्के हो जाएंगे और छटा पॉइंट है बाबा ने विनाश की डेट के बारे में बताया तो बाबा ने कहा कि चाहे निमित बच्चों से या रूरिहान में बाप दादा से बच्चे एक ही कुश्चन करते हैं कि बाबा विनाश की डेट बता दो तो बाबा करते अच्छा डेट बता देते हैं चलो 2000 में पूरा होगा तो क्या करेंगे क्योंकि मुरली 1996 की है तो बाबा ने कहा चलो 2000 में विनाश हो जाएगा तो क्या करेंगे तो बाबा कहते तो अलबेले बनेंगे या तीवर पुरशार्थी बनेंगे? तीवर पुरशार्थी बनेंगे? या थोड़ा-थोड़ा date conscious हो जाएंगे? गिंती करते रहेंगे कितना समय पूरा हुआ एक मास पूरा हुआ एक वर्ष पूरा हुआ बाकि इतने मास हैं तो date conscious बनेंगे या soul conscious बनेंगे? क्या करेंगे? बाबा केते ये नहीं सोचेंगे कि अभी चार वर्ष पड़े हैं क्या हुआ? लास्ट में पुरशार्थ कर लेंगे बाबा ने बार बार पूछा कि ऐसे लबेले नहीं बनेंगे? या थोड़ा-थोड़ा बन जाएंगे? तो साथ में बाबा ने कहा अगर नहीं भी बनेंगे मना अलबेले नहीं भी बनेंगे तो माया सुन रही है वै ऐसी बाते आपकी आगे लाएगी जो अलबेला पन आलस्य बीच-बीच में आ जाएगा तो फिर क्या करेंगे? तो इसलिए बाप तादा ने कहा कि डेड़ कॉंशिस नहीं बनो ये सोचो कि हर समय अंतिम घड़ी है इतना हर घड़ी में एवर एड़ी रहो फिर साथ में बाबा ने कहा चलो अच्छा मानो बाप तादा कहते हैं कि 2000 के बाद विनाश होगा तो 2000 में सम्पूरण बन जाएंगे और दूसरों को कब बनाएंगे सत्युग में बनाएंगे क्या तो बाबा गते बनाने वाले थोड़े हैं और बनने वाले बहुत हैं उन्हों के लिए भी तो समय चाहिए या नहीं बाबा गते अगली सीजन में भी पुछा था बाबा केते किस पर आज़े करेंगे पुरानी आत्माओं के उपर आज़े करेंगे नई आत्मा है तो तेयार हुई नहीं और विनाश हो जाए तो क्या करेंगे तो इसलिए बाबा ने समझाया कि डेट कॉंशिस नहीं बनना है और बाबा ने एक बात कही प्यार से ऐसे बाबा कहते बाप तादा ने ये काम अपने बच्चे जो जियोत्शी हैं उन्हों वे उपर रखा है जो जूत्शी कर सकते हैं वे बाप क्यों करेगा फिर भी हैं तो बाप के बच्चे तो बाबा कहते उन्हों को कमाने दो उन्हों की कमाई का साधन यही है अगर किसी को बहुत जल्दी है विनाश की तो बाबा कहते उन बच्चों से जाके पूछो बाप नहीं बताएगा और साथवां पॉइंट है बाबा ने समझाया कि हिम्मत का एक कदम बच्चों का और हजार कदम बाप के तो उसके बारे में बाबा ने बताया तो बाबा कहते कई बच्चे रूरिहान में बहुती मीठी मीठी रूरिहान करते कहते हैं क्या करें बाबा इतना तो हो गया है बाकी इतना आप कर लो तो बाबा कहते है राज्ये हम करेंगे संपूरन आप बना दो ऐसे बाबा को कहते हैं तो बाबा कहते हैं ऐसे होगा बाब मददगार जरूर है और अंत तक रहेंगे ये गरंटी है लेकिन किसके मददगार तो बाबा ने कहा जो पहले हिम्मत का पाम आगे करते हैं फिर बाब मदद का दूसरा पाम उठाने में सम्पूरण मदद करते हैं तो बाबा कहते है आप बच्चे हिम्मत का पाम उठाओ नहीं और सिर्फ कहो कि बाबा आप कर लो बाबा आप कर लो तो बाप दादा भी पहले देखेंगे कि पहले पाउं तो रखो अगर एक पाउं भी नहीं रखेंगे तो कैसे होगा तो इसलिए बाबा ने का इस वर्ष हर समें ये चेक करो कि हिम्मत के पाउं मजबूत है बाप को कहने के पहले ये चेक करो हिम्मत का पाउं बढ़ाया और मदद नहीं मिले ये असंभव है सिर्फ बाबा केते थोड़ा सा हिम्मत का पाउं बढ़ाओ इसलिए गाया हुआ है हिम्मते बच्चे मददे बाप तो बाबा केते इसको उल्टा नहीं करो कि मददे बाप और फिर हिम्मत बच्चों की तो निश्य से हिम्मत का पाम जरा भी आगे करेंगे तो बाब तादा पदम गुणा मदद के लिए हर एक बच्चे के लिए हर समय तयार है और आठ्वा पॉइंट है बाबने का वारिस क्वालिटी की आत्मे तयार करो यहां बाबा करते अगर वारिस तयार करेंगे तब अड़्वानस पारटी भी प्रत्यक्ष होगी और बाप की नाम का और प्रत्यक्षता का नगाड़ा चारों और बजएगा अभी तक तो बाबा करते रिजल्ट में सिर्फ इतना ही कहते हैं कि ये अच्छा काम कर रहे हैं या कोई कोई कह देते हैं कि अच्छा काम यही कर सकते हैं लेकिन परमात्मा की तरफ अटेंशन जाए परमात्मा का ये कारे चल रहा है वे अभी गुप्त है बच्चे बाबा करते अपनी शक्ती से सनेहे से बाप को परतक्ष करने का अच्छा पुर्शार्थ तो कर रहे हैं लेकिन अभी तक बाप की परतक्षता मैदान पर नहीं आई है बाबा करते अभी तो सब के मुख से ये निकले कि बस अभी समय आ गया बाप आ गया, तब विनाश भी आ जाएगा जिसलिए बाबा करते बाप से पूछो नहीं कि विनाश कब होगा बाप तो आप से पूछते हैं कि आप कब तयार होंगे बाबा करते मैं तो अपने बच्चों से पूछता हूँ कि आप कब तयार होंगे पर्दा खोलें तयार हो कि पर्दा खोलेगा और तयार होते रहेंगे बाबा करते कम से कम 16108 पक्के पक्के रतन तो परतक्ष करो माला तो बनाओ तो बाब भी देखें कि तयार है इतनी मार्जिन है जादा नहीं कह रहे हैं बाबा करते 9 लाक भी नहीं कह रहे हैं 16,108 की माला तो बनाओ, तो इस वर्ष बापतादा देखेंगे कि 16,108 की निर्विखन अचल माला तैयार है या भी थोड़ा-थोड़ा लड़कडाते हैं, थोड़ा-थोड़ा खेल दिखाते हैं, तो बाबा करते अच्छा ठारा तारी को, मना ठारा जिनवरी को माला बना कर देना, तो हाथ उठवाएंगे, तो आधी सबह केएगी 16,000 में हैं, तो बाबा करते अच्छा जो समझते हैं कि हम 16,000 में हैं, तो वो दाधियों को अपनी चटकी लिख कर देना, कि मैं 16,000 में हूँ या 108 में, फिर दाधियां पास करेंगी, और ऐसे नहीं समझना कि चटकी दे दी है, तो पहले ये दाधियां पास करेंगी, फिर बाब दाधा पास करेंगे, फिर बाबा फाइनल रिजल्ट बताएंगे, और नुवा पॉइंट है, आज का वरदान, अपने आधी, अनाधी, सवरूप की समरिती द्वारा, सर्व बंधनों को समाप्त करने वाले, बंधनमुक्त स्वतंतरभव, तो क्या है आज का वरदान, अपने आधी अनाधी स्वरूप की समरिती द्वारा सर्व बंधनों को समाप्त करने वाले बंधन मुक्त स्वतंतर भव तो बावा कहते आत्मा का आधी अनाधी स्वरूप स्वतंतर है, मालिक है ये तो बाबा कते पीछे परतंतर बनी है मनात्मा द्वापर्युक से परतंतर बनी है इसलिए अपने आधी और अनाधी सरूप को समरिती में रख बंधन मुक्त बनो आधी माना सत्य की समरिती और अनाधी माना परमधाम की समरिती तो इन दोनों समरितियों को बुद्धी में रख, बाबा केते बंधनमुक्त बनो, मन का भी बंधन ना हो, अगर मन का भी बंधन होगा, तो वे बंधन और बंधनों को ले आएगा, बंधनमुक्त अर्थाथ राजा, क्या कहते बाबा? बंधनमुक्त अर्थाथ राजा, स्वराज्य अथिकारी, तो ऐसे बंधनमुक्त स्वतंतर आत्माएं ही, पास विद ओनर बनेंगी, अर्थाथ फर्स्ट डिवीजन में आएंगी, और दस्मा पॉइंट है, आज का स्लोगन, मास्टर दुख हर्ता बन, दुख को भी, रुहानी सुख में परिवर्तन करना ही, सच्ची सेवा है, तो बाबा ने सच्ची सेवा की परिभाशा बताई, कि मास्टर दुख हर्ता बन कर, और सभी आत्माओं के दुखों को भी, रुहानी सुखों में परिवर्तन करना है, तो ये आज की 26 नुवंबर की अव्यक्त मुर्ली में से, दस मुखे बाते हैं, ओम शान्ती, ओम शान्ती,